हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी लोगों को जय हिंद, जय श्री राम, राधे राधे। तो बच्चों, इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि इस बार NDA 1 2023 के लिए आपके पास एज क्राइटेरिया क्या रहेगा, क्या एज क्राइटेरिया रहने वाला और इसके बाद आपके पास कितने अटेम्प्ट रहेंगे। ये हमेशा ही बड़ा कंफ्यूजन रहता है बच्चों के लिए कि सर मेरी एज लाई कर रही है नहीं कर रही इस बार एग्जाम के लिए, आगे मेरे पास कितने अटेम्प्ट है। बेटा katara defence academy ने इस चीज़ को आपके लिए बहुत ज़्यादा आसान कर दिया है। इस वीडियो के थ्रू मैं आपको सारे अटेम्प्ट बता दूंगा कि कितने अटेम्प्ट आपके पास हैं और बहुत ही आसानी से आपको ये पता चल जाएगा आपके पास कितने अटेम्प्ट बचे हैं और इस बार आप एग्जाम में अप्लाई कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। बस इस वीडियो को आप बस पूरा देखना है और आपको ये पता चल जाएगा आपके पास अटेम्प्ट कितने हैं, बहुत आसानी से आपको पता चलेगा। सर सबसे पहले देखिए age criteria for NDA 1 2023। Sir NDA 1 2023 की अगर हम बात करें, अगर आपकी एज सेकेंड ऑफ जुलाई 2004 से फर्स्ट ऑफ जुलाई 2007 के बीच में है और बोथ डेट्स आर इंक्लूसिव, मतलब ये कि अगर इन दोनों डेट्स पर भी अगर आपकी मतलब डेट ऑफ बर्थ लाई कर रही है तो इस बार आप एनडीए के एग्जाम में अप्लाई कर सकते हैं। याद रखिएगा सर ये दोनों डेट्स इंक्लूसिव हैं, मतलब इन दोनों डेट्स पर भी अगर आपका डेट ऑफ बर्थ है तो इस बार आप एग्जाम दे सकते हैं। और अगर आपका डेट ऑफ बर्थ इन दोनों एग्जाम मतलब क्या है, इन दोनों डेट्स के बीच में है, अगर आपका डीओबी इन दोनों डेट्स के बीच में लाई कर रहा है तो भी आप एग्जाम दे पाएंगे। तो सर सबसे पहली चीज तो ये कि NDA 1 2023 के लिए एज क्राइटेरिया ये रहने वाला है। याद रखिएगा NDA 1 2023 के लिए एज क्राइटेरिया है कि आपकी एज सेकेंड ऑफ जुलाई 2004 से लेके फर्स्ट ऑफ जुलाई 2007 के बीच में हो और सर ये दोनों डेट इंक्लूडेड हैं, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं कि आपके पास नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स अभी कितने और हैं। ये बड़ा क्वेश्चन रहता है कि सर अभी इस बार तो चलो मैं एग्जाम दे दूंगा, लेकिन अभी और कितने अटेम्प्ट्स हैं सर मेरे पास। सर इसके बारे में भी मैं आपको अटेम्प्ट बताने वाला हूं, तो बच्चों इसको बहुत ध्यान से देखिएगा कि आपके पास कितने अटेम्प्ट हैं कितने नहीं। ये स्टूडेंट के दिमाग में हमेशा रहता है कि अभी तो मैं एग्जाम दे पाऊंगा लेकिन आगे मेरे पास कितने अटेम्प्ट हैं, और इसकी एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन कहीं नहीं मिलती है। Exact information Katara defence academy आपको प्रोवाइड कर रही है। तो देखिए अगर आपकी एज सेकेंड ऑफ जुलाई 2004 से लेके फर्स्ट ऑफ जनवरी 2005 के बीच में है तो आपके पास है एक अटेम्प्ट, केवल एक अटेम्प्ट। अगर आपकी एज इन दो डेट के बीच में लाई कर रही है तो आपके पास सिर्फ एक अटेम्प्ट है, ठीक है, मतलब ये आप इसी बार एग्जाम में अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपकी एज सेकेंड ऑफ जुलाई 2004 से लेके फर्स्ट ऑफ जुलाई 2005 के बीच में लाई कर रही है तो आपके पास दो अटेम्प्ट हैं। आप अपनी डेट ऑफ बर्थ को बस देख लीजिएगा आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है। अगर आपका डीओबी सेकेंड ऑफ जुलाई 2004 से लेके फर्स्ट ऑफ जुलाई 2005 के बीच में कहीं भी लाई कर रहा है, कहीं भी है, तो आप समझ जाइएगा आपके पास दो अटेम्प्ट है।
आसान हो गया ना। इसी के बाद अगर मैं बात करूं, अगर आपका डीओबी सेकेंड ऑफ जुलाई 2004 से लेके फर्स्ट ऑफ जनवरी 2006 के बीच में है, अगर इन दोनों डेट्स के बीच में है तो आपके पास सर तीन अटेम्प्ट्स है। कितने स्टूडेंट्स, कितने अटेम्प्ट्स हैं आपके पास? तीन अटेम्प्ट्स हैं। और वहीं अगर मैं कहूं आपके, अगर आपकी date of birth second of July 2004 से लेके फर्स्ट ऑफ जुलाई 2006 के बीच में लाई कर रही है तो आपके पास फोर अटेम्प्ट्स हैं। कितने अटेम्प्ट्स हैं? फोर अटेम्प्ट्स हैं। और वहीं अगर हम देखें, अगर आपकी date of birth second of July 2004 से लेके फर्स्ट ऑफ जनवरी 2007 के बीच में लाई कर रही है तो आपके पास फाइव अटेम्प्ट हैं। और अगर आपका डीओबी सेकंड ऑफ जुलाई 2004 से लेके फर्स्ट ऑफ जुलाई 2007 के बीच में कहीं भी लाई कर रही है तो आपके पास सिक्स अटेम्प्ट है। तो भाई इससे आसान तरीके से हम कुछ नहीं बता सकते थे। आप ये देखें कि एक सिंगल वीडियो के थ्रू मैंने आपको बता दिया कि आपके पास कितने कितने अटेम्प्ट है। बस अब आपने ये देखना है कि आपकी एज कहां लाई कर रही है। बस अब आपने ये देखना है कि आपका डीओबी क्या है। आप अपने डीओबी को यहां रखो और यहां रखने के बाद अब आपने अंदाजा लगाना है कि आपके पास अटेम्प्ट कितने हैं। बस तुरंत की तुरंत आपको अटेम्प्ट पता चल जाएंगे। और अगर अभी भी आपको कोई प्रॉब्लम है ना तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करो, katara defence academy से तुरंत आपको रिप्लाई आएगा। हम आपको बताएंगे आपके पास अटेम्प्ट कितने हैं, क्योंकि katara defence academy हर एक स्टूडेंट के लिए खड़ी है, हर एक स्टूडेंट के लिए खड़ी है। हम आपको बताएंगे आपके पास कितने अटेम्प्ट हैं कितने नहीं। हर एक स्टूडेंट के लिए हम हमेशा खड़े रहे हैं बच्चों। और इसके साथ ही मैं बताना चाहूंगा कि katara defence academy fifteen of September से एक न्यू बैच स्टार्ट करने वाली है। मतलब कल से, आज 14 सितंबर है, कल 15 सितंबर से एक न्यू बैच स्टार्ट होने वाला है जिसमें आपकी ये फैकल्टीज पढ़ाने वाली हैं। इसके रिगार्डिंग हमने एक वीडियो अपलोड कर दी है। अगर इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप उस वीडियो को कंप्लीट देखें। This is the golden opportunity for you to join National Defence Academy. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। I hope so आपको सबको समझ में आया होगा, लेकिन अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।